नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जीवित्पुत्रिका व्रत व जितिया व्रत 2019 में कब है और व्रत का शुभ मुहूर्त व महत्व क्या है और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या होगी। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, अगर आप World Best Magic चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दीजिए और घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, जीवित्पुत्रिका या जितिया व्रत हिंदू धर्म में बड़ी श्रद्धा और विश्वास के साथ मनाया जाता है, जिसे अपनी संतान की मंगल कामना के लिए किया जाता है। इस दिन निर्जला उपवास किया जाता है। इसे तीन दिन तक मनाया जाता है। इस व्रत को माताएं अपनी संतान के उज्जवल भविष्य और लंबी आयु के लिए रखती हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार यह व्रत अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी से नवमी तिथि तक मनाया जाता है, जिसमें पहले दिन नहाए खाए, दूसरे दिन निर्जला व्रत तथा तीसरे दिन व्रत का पारण किया जाता है। यह पर्व बिहार व उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। दोस्तों, साल 2019 में जीवित्पुत्रिका व्रत 22 सितंबर 2019 दिन रविवार को मनाया जाएगा और अष्टमी तिथि का प्रारंभ 21 सितंबर 2019 दिन शनिवार को रात आठ बजकर बीस मिनट से लेकर अष्टमी तिथि का समापन 22 सितंबर 2019 दिन रविवार को सात बजकर पचास मिनट पर होगा। इस पर्व का मुख्य दिन अष्टमी का दिन होता है, जिस दिन निर्जला व्रत रखा जाता है। इससे एक दिन पहले यानी सप्तमी तिथि को नहाए खाए होता है, जबकि अष्टमी के अगले दिन नवमी तिथि को जितिया व्रत का पारण किया जाता है। दोस्तों, जितिया व्रत के पहले दिन को नहाए खाए कहा जाता है। इस दिन महिलाएं प्रातःकाल उठकर पूजा पाठ करती हैं और एक बार ही भोजन करती हैं। उसके बाद महिलाएं दिन भर कुछ भी नहीं खाती हैं। जितिया व्रत का दूसरा दिन खुर जितिया कहलाता है। यह जितिया व्रत का मुख्य दिन होता है। इस पूरे दिन महिलाएं निर्जला व्रत करती हैं। इस व्रत के तीसरे दिन जितिया व्रत का पारण किया जाता है। वैसे तो इस दिन सब कुछ खाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से झोर भात, नोनी का साग, मंडुआ की रोटी और मरुआ की रोटी दिन के पहले भोजन में ली जाती हैं। दोस्तों, इस पर्व से एक विशेष कथा जुड़ी हुई है, जिसके मुताबिक एक बार एक जंगल में चील और लोमड़ी घूम रहे थे। तभी उन्होंने कुछ लोगों को इस व्रत को विधि पूर्वक करते हुए देखा एवं कथा सुनी। उस समय चील ने इस व्रत को पूरी श्रद्धा के साथ ध्यान पूर्वक देखा, जबकि लोमड़ी वहां से चली गई, जिसके फलस्वरूप चील की संतानें सही सलामत रहीं, जबकि लोमड़ी की एक भी संतान जीवित नहीं बची। इस प्रकार जितिया व्रत का बहुत अधिक महत्व बताया जाता है। दोस्तों, जितिया व्रत की पूजा विधि इस प्रकार है। अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को प्रदोष काल में माताएं जीमूतवाहन की पूजा करती हैं। माना जाता है जो महिलाएं जीमूतवाहन की पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ पूजा करती हैं तो उनके पुत्र को दीर्घायु व हर सुख की प्राप्ति होती है। पूजन के लिए जीमूतवाहन कुसा से निर्मित प्रतिमा बनाई जाती है। फिर रोली अक्षत अर्पित कर फल फूल चढ़ाएं। तत्पश्चात धूप दीप जलाकर विधिवत पूजा अर्चना करें। इसके साथ ही मिट्टी तथा गाय के गोबर से चील व सियारनी की प्रतिमा बनाई जाती है, जिसके माथे पर लाल सिंदूर का टीका लगाया जाता है। पूजन के बाद जीवित्पुत्रिका व्रत की कथा सुनी जाती है। कहा जाता है जो महिलाएं इस व्रत को पूरे श्रद्धा और विधि विधान के साथ करती हैं, उनके पुत्र आरोग्य, सफलता, समृद्धि व दीर्घायु प्राप्त करते हैं।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।